जय हिंद दोस्तों, all INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं SSC MTS के एडमिट कार्ड के बारे में, जो आपका एडमिट कार्ड कब से होगा डाउनलोड और क्या अपडेट निकल के आया है एग्जाम के लिए, इसी के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। एक एक चीज़ की ओर पूरी डिटेल्स की ओर बात करेंगे। उससे पहले बता दें, अगर आपने SSC MTS का फॉर्म भरा है तो हर छोटी बड़ी आपको खबर अपडेट मिलता आ रहा है, और आप नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को नीचे लाल बटन सब्सक्राइब जरूर दबा दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हर अपडेट सबसे पहले आपको हम प्रोवाइड कर सकें। तो आइए फ्रेंड, अब चलते हैं इसके डिटेल्स की ओर। हम जानेंगे कि SSC MTS की क्या अपडेट है। उससे पहले हम बता दें कि आपका SSC MTS exam पहले होगा तो उसके लिए आपका सिलेबस आपको अपलोड कर दिया गया है, जिसमें आपका 25 रीजनिंग, 25 जीके जीएस, 25 मैथ और 25 English, ठीक है, चार स्टेपों में है, ठीक। उसके बाद हम सबसे इम्पोर्टेंट, अब आपके लिए मात्र एक मंथ की समय बच गया है, यानी 30 दिन लगभग आपके पास 30 या 35 दिन बचा है, ठीक है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप 30 या 35 दिन में only for a practice set ही मारें। अब ओनली फॉर अ प्रैक्टिस सेट को क्लियर करें। हर एक डे आप एक प्रैक्टिस सेट को लीजिए और 100 क्वेश्चन को आप देखिए किस समय में करते हैं, ठीक है। इसलिए कि आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि आपके पास क्वेश्चनों की संख्या कितनी हो जाएगी, 100, और आपके पास समय अवधि 60 मिनट। यही सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है एग्जामों में। तो आपको बहुत ही कम समय एग्जाम में मिलता है, तो इसके लिए आप अभी से ही 35 दिन बचा हुआ है तो आप अपना जो स्पीड है उसको ज़्यादा करें, ठीक है, कि आने वाले समय में आप बहुत जल्द से जल्द एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करें। अगर आप ऐसे देखें तो 30 सेकेंड से कुछ ज़्यादा, 30 दूनी का एक सौ, तीस दूनी का 60 होता है ना, तो 60 मिनट है दिया गया है, तो लेकिन तीस तीन नब्बे, ये 90 मिनट से भी आपको ये ज़्यादा आपके पास क्वेश्चनों की संख्या है, 90 से भी ज़्यादा यानी 100 है। तो इसके लिए आपके पास समय बहुत ही कम होगा आपके लिए एग्जाम में, ठीक है। आप इसे सॉल्व करें, आप उसे सॉर्ट करके आप एक एक चीज़ को फाइव बाई थ्री, आप समझ जाइए कि इतने इक्विवेलेंसी से आपको समय से सॉल्व करना होगा। तो चलिए फ्रेंड, अब बात करते हैं एक एक डिटेल्स की ओर। मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके पास 35 दिनों बचे हैं और इस 35 दिनों में आप बहुत ही ज़्यादा मेहनत करके अपनी स्पीड को आगे की ओर ले जाएं। चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं डिटेल्स की ओर।
तो फ्रेंड्स, सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, SSC GD ने जो आपको भर्ती निकाली है उसको आपको क्रैक करने के लिए, एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए सबसे अच्छा मैं आपको बता दूं, चक्षु पब्लिकेशन की ये बुक और गाइड आपको अवेलेबल है, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने डाल दिया है, वहाँ से आप ये ले सकते हैं और परचेज कर सकते हैं आप ऑनलाइन। तो फ्रेंड आइए हम इसकी बुक के थोड़ी जानकारी कर लेते हैं। ये आपको बुक बहुत ही अच्छा बुक है। तो फ्रेंड आइए हम इसको थोड़ा विषय सूची को चल, जैसे आपका यहाँ दिखा गया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको इसमें दिए गए हैं दो सेट, और यहाँ करंट अफेयर भी इसकी डिटेल्स दी गई है। और आपको भाग एक दो तीन चार जिसमें रीजनिंग, जीके जीएस और English और अंक गणित यानी मैथ और Hindi, ये आपको चार सेटों में आपको प्रोवाइड कर दिया गया। और संपूर्ण का आपका जैसे तीस नंबर यहाँ आपको मैं बता दूं, जैसे यहाँ दिया है सारा क्वेश्चन और इसको सॉल्व करने के बाद आपको यहाँ आंसर दिया है, और आंसर जो आपको नहीं समझ में आया उसका यहाँ फुल्ली डिटेल में आपको समझाया गया है कि इसमें आपको कोई भी नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस जो डाउट हो क्वेश्चन वो आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड जल्दी से जाकर ये बुक को परचेज कर लें। तो जैसे कि आपको ये डिस्प्ले पर दिख रहा होगा, ये एसएससी के थ्रू से जारी किया गया नोटिस है, इंपॉर्टेंट नोटिस है, ठीक है। ये आपको ये आपको सितंबर और अक्टूबर के लिए 2021 के लिए, ठीक है। तो इसी के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। यहाँ आपको तीसरा नंबर दिख जाएगा। सबसे हम इंपॉर्टेंट चीज़ तीसरे नंबर को बात करें एमटीएस के बारे में, multi task service non technician, ठीक है। ये आपको पता होगा कि ये आपको 2020 की अपडेट से चलता आ रहा है, ठीक है। आइए हम बात करने वाले हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको पेपर फर्स्ट के लिए, ठीक है। जो पेपर फर्स्ट के लिए आपको जो डेट निकल के आया है पाँच दस दो हज़ार इक्कीस से लेकर बीस दस दो हज़ार इक्कीस तक, यानी आपका पंद्रह दिनों एग्जाम चलने वाला है। तो अक्टूबर में आपका एग्जाम होगा, तो अक्टू पाँच अक्टूबर से होगा, तो इससे आपको दस दिन पहले एडमिट कार्ड यानी पच्चीस तारीख से पच्चीस नौ दो हज़ार इक्कीस से आपका एडमिट कार्ड आपके हाथों में रहेगा, ठीक है। पच्चीस ना होकर अट्ठाईस रहेगा, तीस रहेगा, लेकिन हाँ रहेगा आपका, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता दें, पच्चीस से लेकर तीस के बीच में आपका एडमिट कार्ड आपके हाथों में रहेगा। तो मात्र आपके पास सितंबर, अभी तो अगस्त चल रहा है, अगस्त के बाद क्या है सितंबर अक्टूबर, एक मंथ आपके पास दमगीन कर है। और इस मंथ को आप वेस्ट ना करें, पंद्रह दिन और है इस मंथ में, और उधर आपका एक मंथ आपके पास समय गिनना चुना बच गया है। इसलिए मैं बता दें आपको डेट में मैं बता दिया, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आप अपना समय वेस्ट ना करें और एक दिन एक दिन आप सोच लीजिए कि हमको एक सेट को बैठकर मार देना है, टोटल सौ क्वेश्चनों को मारना है। एग्जाम में आपको सबसे पहले इजी वाले क्वेश्चन को सॉल्व करें, फिर उससे मीडियम वाले को और हार्ड वाले को लास्ट में सॉल्व करें, ठीक है। मैं आपसे हार्ड वाले को इसलिए लास्ट में बोल रहा हूँ कि समय वेस्ट ना करें। एग्जामों में अधिकांश देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम बात करते हैं एग्जाम में आपको जो इजी वाले जो होते हैं और मीडियम वाले और हार्ड वाले, ठीक है। इजी वाले क्वेश्चन कितने होते हैं? चालीस परसेंट और आपको मीडियम वाले भी चालीस परसेंट और हार्ड वाले ओनली फॉर बीस परसेंट क्वेश्चन रहते हैं। ये आपका सारा लोग ये टच करता है, ठीक है। लेकिन गलती कहाँ करते हैं, कोई कोई स्टूडेंट जो होता है कि आप पहले हार्ड वाला बनाना शुरू करते हैं, ये गलती ना करें, ठीक है। गलती ये नहीं करना है, आपको सबसे पहले क्या करना है, ईजी वाले चालीस क्वेश्चन और इसको चालीस को कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको हार्ड में घुसना है, चालीस अस्सी क्वेश्चन, अस्सी क्वेश्चन यानी आप सिक्योर में आ जाइएगा। अस्सी में आप मान लीजिए सत्तर ही मारते हैं, बहुत अच्छी बात है, कोई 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 से अस्सी प्लस भी जाता है। और यहाँ आप यही बीस क्वेश्चन जो आपको हार्ड में लगता है, इसलिए मैं बोलता हूँ कि पहले आप इजी क्वेश्चन करिए, फिर मीडियम करिए, फिर आपका हार्ड में ध्यान दीजिए, टाइम लॉस ना करें। देखिए कि क्वेश्चन बना तो ठीक है, नहीं तो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर अगला हम बनाएंगे, अगला बन जाएगा, ठीक है। ये हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप ध्यान रखें, पहले ईजी फिर मीडियम फिर लास्ट में हार्ड को, इसलिए कि आपके पास टोटल क्वेश्चन ऑफ सौ और समय अवधि साठ, ये इक्वेंसी आपको ध्यान लेकर चलना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड, अब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। मेरी जानकारी अच्छी लगी तो कृपया कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें। जानकारी अच्छी लगी तो जय हिंद जरूर लिखें और साथ ही चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।